मित्रो जय माता दी आप देख रहे हैं धर्मसिक्षा धर्मसिक्षा मैं रोज की तरह एक बार फेसे मैं जरू हूँ आज का संपून रासी पल लेकर यह संपून रासी पल बुद्धुवार यान की 26 जनवरी 2022 का अगर आज के पंजांग की बात कहें तो आज है विक्रम संबद माघमा कृष्ण परक्ष के नौ मी देथी आज रात ली के 12 बच कर 41 में तक रहने वाल है ततुप्राण फिर 10 में देथी आरब हो जाएगी नचातर आज कर रहने वाल है स्वाती आज सुभा के 6 बच कर 22 में तक रहने वाल है याने कि सूर्यो देत के पहले यह समाप्त हो ज दिवस आप सभी को गंतन्तर दिवस की हर्दिक सूब काम नहीं मित्रोंगर आपको आज का पंचांग और फी विस्तार जानना है एक एक मोर्तोंग गाम जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुए है मुहां जाकर आप आज का पंचांग विष्टार पूर्वक जान सकते हैं, एक-एक मोर्तोगाय में जान सकते हैं आज के संपून रासीबल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासीबल साथ ही हम जानेंगे आज का सुब समय, असुब समय, दिशासूल, through às रासी नसार कौन सा खादयबदार सुब रहेगा, रासी नसार कौन सा रंग सुब रहhayगा और लखी नम्मर क्या रहने वाला आपका रासी के अनुसार तो वीडियो में हमार साथ अंतक बने रही है ताकि आपको संपुल रासिवल की जानकारी मिल पाए रासिवल का वीडियो पसंदाई जानकारी अच्छी लगए उसे लाइक करें कमेंट बक्स में जै माता दे जो लिखें मित्रों आज के 12 रासिवल आपको बताना आराम करो उससे पहले आए एक रेंजर डालें आज के गरहों किस्तिती पर क्यांकि गरहों किस्तिती पर ही पूरा का पूरा रासिवल निर्भर करता है आज राहू वरिस रासी में चंदरमा तुला रासी में केतु विश्चिक रासी में मंगल और सुक्र दोनों एक साथ धनु रासी में बुद्ध सनी और सुरी तीनों एक साथ मकर रासी में गुरु कुम रासी में विराजित है तुला रासीम चंद्रमा आज रात दीके 11 बच कर 48 मेर तक रहेंगे उसके बाद चंद्रमा का फे विश्चिक रासी में परवेश हो जाएगा तो इनी से भी ग्रहों का मिलाद लाहल आज जानते हैं आज के रासी फल में बात करेंगे पहली रासी मेस रासी की मेस रासी मचंद्रमा आज सात्वे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसरुप आज के दिन आपके मान सम्मान में विर्धी होगी आज आपका समय मनलो औरंजन में बीतेगा स्वादिष्ट भोजन की प्राप्ति आपको होगी दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मौका आपको मिल सकता है आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच सब के ध्यान का केंद्र बने रहेंगे बात करेंगे व्यापार और धन की तो आज करें आपके लिए कारोबार के विस्तार और धन संग्रा करने के योग बन रहें परबल धनलाप के भी योग बन रहें आपके व्यापार में विर्धी होगी कारेच्छेत में आपके कामकाज की सराहना भी होगी जल्दबाजी में फैसले ना करें, इससे आपको जीवन में पस्ताना पर सकता है बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज करें मध्यम रहने वाला है फोन और सोशल मीडिया में अपना समय बरबाद ना करें, महनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्ति की बात करेंगे आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है अपने जीवन साथी के स्वास्ति का ध्यान रखें मौस्मी बिवारियों से सचेत रहें प्रेम समन्द की बात करेंगे तो आज का दिन आपके प्रेम परसंगों के लिए अनकूल रहेगा आज आपने जीवन साथी को यह ज़रूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं इससे आपके प्रेम समन्द सुधरीड होंगे आज की नगर ब्राउन राइस याने की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आज का सुब रंग क्रीम कलर लकी नमर आज का रहने वाला साथ बात करंगे वरिसरासिकी वरिशासिम चंदर्मा आज आठवे स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप बेकार के सोच में आपका समय और उर्जा दोनों बरवाद हो सकता है तो इसका ध्यान रखें बलकि एगर सही दिशा में समय लगाएंगे तो इसका फाइदा भी आपको मिलेगा भागीदारी वाले वेवसयाओं में निवेस करने से आज बचें आज किसी प्रकार का जोखीम ना ले जोखीम नेलने से बचें आज आज आपके लिए सफलता प्राप्ट करने के दिन है कुछ जातकों के लिए की गई यात्रा और निवेस सफल रहेंगे आपके द्वारा किये जिसे आप लंबे समय से सुनना चाह रहे थे बात करेंगे व्यापार और धनकी तो आज आपका ना चाहते हुए विफालतू का खर्च बढ़ेगा तो अपने बढ़ते हुए खर्च पे नियंतरन जरूर रखें ये आपके व्यापार को प्रभावित कर सकते हैं विद्यार्थ जितमे थोड़ा उतार चरहाओ भी आसकते हैं तो अपने स्वास्ति का धियान जरूर रखें प्रेम समन्ध के बात करें प्रेम समन्धों में थねぇ उतार चरहाओ आसकते हैं से हलकी नोग्जों की संभावना पन रही है लेकिन बाद में सब कुस्स आमाने भी हो जाएगा आज आज के दिन दूद से बनी वी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल और पीला रंग का कॉमिनेशन लकी नममर आज का नौ रहेगा बात करेंगे मिथुन राशिकी चंदर्मा नौ में इस्थान में विराजित है जिसके आज आपके मन में किसी प्रकार का भाय बना रहेगा, मानसिक संतुलन बना के रखें, काम और घरबारों का दवाव आज आपको थोड़ा गुसेल बना सकता हैं, आज के इन यात्रा, मनोरंजन और लोगों से मिलन जुलना आपका होता रहेगा, बात करेंगे व्यापार और धन आपके संबनाने की कोशिस करें, उनके साथ आने वाले दिनों की योजना हैं, शेयर करें, इससे आपके संबन्द अच्छे रहेंगे, आज के नगा अदरक अपने खाद्रपदात में सामिल करेंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग, गुलाबी रंग, लखी नम्मराज का रहने वाले 9, बात करेंगे अब कारकरासी की, कारकरासी में चंदरमा दसमें अस्थान में विराजित है, जिसके प्रसुब आज के लिए आपका मन उमंग से भरा रहे हैं, जिससे घरेलू जीवन में कुछ तनाव का सामना आपको करना पर सकता है, आपके जो भी प्रियेजन हैं, वे आपके भरोसे और वादे की जरूरत को आज महसूस करेंगे, बात करेंगे व्यापार और धनकी, तो जो आतक नोकरी करते हैं, उन्हें आज ओफिस में अच् जरूर उठावे, आपके व्यापार के लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं, विद्यार्थी की बात करेंगे, तो विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहेगा, महनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको जरूर होगी, स्वास्ते की बात करें, भोजन और न आज के लिए कर दही खाएंगे, तब के लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग, सुनारा रंग, लकी नमराज का रहने वाला साथ, बात करेंगे सिंग रासी की, सिंग रासीम चंदर्मा आज 11 वे स्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुब आज के दिन की चिंताएं कुछ कम होंगी, आपकी कल्पना सकती और सिजन सकती उभर कर सामने आएंगी, ऐसे में जुजा तक साहिते लेखन और कला के छेतर से जुरे हुए, उनको अज सफलता प्राप्त हो सकती है, आज कहीं आप यातरा पे जा सकते हैं, अगर कोई पारिवारिक जहनों को सुलजाने में कामियाब रहेंगे, लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोच समझकर ही बोले, किसी प्रेमी जोरों को मिलवाने में आप मददाज कर सकते हैं, बात करंगे, व्यापार और धन की तवित्तिय मामलों पर ध्यान देने की आवे सकता है, आज किन क्या गया निवेस आपके लिए काफी फाइदे मन साबित हो सकता है, लेकिन निवेस सोच समझकर ही करें, आपको अपने भागिदारों यानि की पार्टनर्स के विरोध का सामनाज करना पर सकता है, विद्यार्थी की बात करें, साहित लेखन और कला के छेतर से जुरे हुए विद्या प्रेम समंधों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है, आज आपको महसूस हो सकता है, कि जीवन साथी के जीवन में आपके कितनी जरूरत है, आज करेंगर निम्बू अपने खादे पदात में सामीर करेंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबर कुछ दिनों से आपका व्यक्ति के जीवन ही आपके ध्यान का केंदरा है, लेकिन आज आप समाजी कारियों पर जयार ध्यान दे सकते हैं, और जरूरत्मन व्यक्ति की मदद करने की कोशिस कर सकते हैं, जहां तक मैं देख पा रहा हूँ, आज आपके बिगरे हुए कारी भी प्राप्त हो सकता है, जिससे कारी अस्थल पर माहौल अच्छा बना रहेगा, आज कई सुरोतों से धनला आपके योग भी बन रहे हैं, विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों का आज करी महिद करने की आवे सकता है, जुजा तक आज महिद करने के उन्हें सफलता की स्वास्त की बातकर, स्वास्त की दृष्टी से आज कर दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है, फिर भी अपने स्वास्त का ध्यान जोड रखे, प्रेम समंत की बातकर आज अपने जीवन साथी के गुस्चे का स्cąता है, विवाहियो गिजातकों के लिए आज करी महिद जिसके फ्रसुब आजके इन आपको कहीं से सुबसमचार की प्राप्ती हो सकती है दोस्तों और परिजनों के साथ आपका इन काफी अच्छा बीतेगा किसी से कुछ उपहर की प्राप्ती हो सकती है लेकिन सचेत रहें आज नसीब अजनबियों से बलकि दोस्तों से भी साधान रहने की जरूरत है आपको बाहर गुमने की यूजना बन सकती है तो था स्वाधिष्ट भोजन करने का आउसर भी प्राप्त होगा आज कीन आपके लिए कई तरह से फाइदे मन सावित हो सकता है क्योंकि ऐसा लगता है कई चीज़ें आपके पक्ष में भी जाएंगी और आपको हर काम में सफलता मिलने की संभावना बन रही है व्यापार और धन की बात का है जो अतक नोगरी करते हैं वे अपना कारी अच्छे तरीके से ही करें क्योंकि आज आपके बॉस की निजर आप पर ही है इसलिए उनके निगाहों में अच्छे बने रहने के लिए अपना काम मेहनत से ही करें वो ऐसे भी अपना कारी इमानदारी पूर्वक करना चाहिए जुदा तक व्यापार करते हैं जिन्हें निवेस करना है वे आज अच्छे से सोच समझ करें निवेस करें तभी आपको आर्थिक लाव हो सकता है विद्यार्थी की बात करत विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहेगा आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने की योग भी बन रहे है तो मेहत में किसी परकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखे स्वास्ति की बात करत आज के दिन आपका स्वास्ति अच्छा रहेगा, फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान जोड रखे, मौस्ट भी विवारियों से सचेत रहे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग लकी निम्मराज का नौ रहने वाला है। लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फाइदे मन भी रह सकती है। ज़्यादा बरबाद ना करें अपने पढ़ाई पढ़ी ध्यान दें। सुब रहने वाला है जीवन साथी से सामन जस्या आपका बना रहेगा। आज करेंगर बादाम अपने खाद बतात हमें सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग गुलाबी रंग लकी निम्मराज का साथ रहेगा। बात करेंगे धनु आसिकी। धनु आसिम चंदमा तीसरे स्थान में विराजित है। जिसके फ्रसुप आज करने आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आपको मान सम्मान मिलेगा। साथी आपको यस, किर्थी और लावे की प्राप्ती भी होगी। बुजुर्गों और मित्रों के साथ आपका दिन अनन्द में भीतेगा। साथी पत्नी और बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा भीतेगा। किसी प्रिये व्यक्ती से मुलाकात होने की संभावना बन रही है। कारिय स्थलप परिश्रम के अनरूप लावे की प्राप्ती आपको होगी। कीमती वस्तुमों को समाल कर रखें क्योंकि आज उनके खोने का भय बना रह सकता है। आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है। व्यापार और धनकी बात करें तो व्यापार धनकी द्रिश्टी से आज के अपके अच्छा रहने वाला है। आज रोजगार के लिए किया अगया प्रयास आपका सफल रहेगा। विद्यार्थी की बातकरद विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामाने रहने वाला है, मेनद करें सफलता के प्राप्ति आपको होगी, स्वास्ति की बातकरद स्वास्ति के द्रिश्टी से आज के नपकरें बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है, बुजर्व जातकों को विवानियों से कष्ट हो सकता है प्रेम समंध की बात करता आज पाती पत्नी के बीच प्रेम समंध अच्छा बना रहेगा समंध हो में मदूरता बनी रहेगी अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं ये आपके प्रेम समंध के लिए अच्छा ही रहेगा आज के लिए आँकोरित अनाज खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग आसमानी रंग लकीनेमराज का दो रहेगा बात केंगे मकर रासिकी मकर रासिम चंदर्मा चोथे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपके घर दथा कारी अस्थाल में बहतर वाताब रहने से आपको काफी प्रसंद नता होगी मित्रों या पड़िवार के सज़स्यों के साथ मोज मस्ती भरी यातर आपको सुकून दे सकती है आपके किसी प्रिये वक्ति के साथ आपके कुछ मतभेद उभर कर आज सामने आ सकते हैं साथी लोग आपको अज समझ नहीं पाएंगे अगर आप किसी बात का सीधा जबाब नहीं देंगे तो आपके सहीयोगी भी आपसे नराज हो सकते हैं नोकरी करने वाई जातकों के लिए आज के इन अच्छा रहने वाल है उच्छ पतादिकारी आपके कारी की सराहना कर सकते हैं सरकारी कारी उस आपको सफलता मिलेगी अपनों से मनमोटाव होने की संभावना बन रही है तो अच्छे समन्द बना के रखें व्यापार और धन की बात के आज रोजगार प्राप्ति के प्रियाज सफल रहेंगे नोकरी करने वालों के लिए आज के इन बढ़िया रहने वाला है व्यापारी वर्ग आज थोड़ा समल कर रहें विद्यार्थी की बात के चंद्रमा के चोथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अपेक्षाकरी जद्ध चंचल रह सकता है पढ़ाई से आपका ध्यान भटक सकता है जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद भरकर सामने आ सकते हैं तो मतभेदों से बचें आपको उपने प्रेम समन्दों के प्रती सचित रहना चाहिए हो सकता आपका जीवन साथी आपके लिए आज पढ़ियाप्त समय ना निकाल पाए जिसके प्रसुद आज आपको अपने जीमिदारियों को समझने की आवश सकता है आपके जीमिदारी का निर्वा आप अच्छे धंग से करने का प्रयास कर रहेंगे आज आपका मन परसंद रहेगा लेकिन आलस से की अधिकता से कारियों में थोड़ा विला में भी हो सकता है लेकिन इसके बाबजूद भी आज का दिन आपके लिए बहुत ही सकरी है और लोगों से मेल जूल भरा रह सकता है आज आपके उत्साह में कमी तो बिलकुल भी ना ने दे उस साह में कमी के करण आपके कारी प्रभावित हो सकते हैं इसका प्रभाव वेविसाइक छेतर में भी देखने को मिल सकता है जाता लाब के लिए आपको अपने कारी परणाली में सुधार करने की आवे सकता है कुछ राजी की सहयोग मिलने की से मामना बन रही है संतान के साथ मद्वेद हो सकते हैं आज कोई भी महतपूर ने ने सोच समझ करें किसी अध्यात्मी गुरू या ज्यानी पुरुष की सलाह से ले व्यापार और धन की बात करें तो अगर आज के दिन कोई नही व्यापारी की युजना बनाएंगे तो आने वाले समय में उसका लाव भी आपको मिलेगा आपके व्यापारिक पर्तिजन दी आज सांत रहेंगे विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्त की बात करेंगे आज आपका स्वास्ते ठकान और अलस्त का अनफव करेंगे व्यास्त दिन्चरिया होने के बाब जूद आपका स्वास्ते सामानने रहेगा प्रेम समन्त की बात करें तो विवाही जात्कों को ग्रहस्त सुख मिलेगा, आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की प्राप्ति होगी, आज के निगर दही खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग लकिन मराज का रहने वाले तीन, बात करेंगे मीन नासी की, मीन नासीम चंतरमा छटे स्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुब आज आपके उदार सभाव का गलत फायदा उठाया जा सकता है, तो सचेत रहें, आज आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है, तो अपने फिज की बात करेंगे अंगर कहीं आप निवेस करते हैं तो उसके बाएम पहले से घराय से जाने की कोशिस करें, कोई भी कदम उठाने से पहले विश्यासग की सलाह जोड़ ले, तभी कहीं निवेस करें। तो मित्रो यह थाज के 12 रासी का रासी फल आप जालने ते आज का सूब समय आज का सूब समय यानि की गुली काल रहने वाला है दिन के 11 बच कर 13 मिनट से लेकर 12 बच कर 33 मिन तक इस समय में कोई भी नया काली आरम करेंगे तो इसमें आपको सफलतात लगेगी आज का असूब समय यानि की राहु काल रहने वाले दिन के 12 बच कर 33 मिनट से लेकर 1 बच कर 54 मिन तक इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे तो इसमें आपको सफलतात लगेगी रहा है दिशार असूल अज उत्तर दिशा में है रही उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रियोजण से याता नकरिया आपको नुक्सान हो सकता है और सुब खाध्यास का धनियार रहने वाला है आज धनिया भी खाकर याता हशा사를 करेंगे तो इसमें आपको सबलतात लगेगी तो में तो ये थाज का संपूरासी भल कल के संपूरासी भल के लिए जूरेने धर्मसिक्चा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्चा जे माता दिन